रामसेतु माखिर क्या है यह कितने साल पुराना है और इसका निर्माण कब हुआ था जानेंगे वीडियो के अंत मी रामायन के अनुसार 17 सथाबदी ईशा पौर्व से तीसरी सथाबदी के बीच रामसेतु का निर्माण हुआ भगवान राम ने लंका जाने के लिए भगवान हनुमान के नेतत में वानर सेना की मदद से यह पुल बनाया था राम से रमायर काल को वो भी जिंदा सबूत जो आज भी भारत में मवजूदा है इसे अंतरिक से देखा जा सकता है यह इतना बड़ा है आज भले ही बहुत पुराना हो चुका है बढ़ता हुआ जल इस तर से धीरे धीरे राम सेतु खतम होने के कगार पर है कहते हैं कि इतिहास के कुछ सबूत सामने आते जाते रहते हैं भारत सरकार और आर्केलोजिकल सर्वे आफ इंडिया की युग राम सेतु को जिंदा करने की है साल 2008 उस समय की सरकार ने राम सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने के लिए सुक्रीम कोट में ये तक कहा था कि राम ने राम सेतु बनाया और उसे तोड़ भी दिया ये राम सेतु असली नहीं नकली है सरकार राम सेतु तोड़ कर यहाँ पर समुद्री जहाजों को जाने का मार्ग बनाना चाहती थी एक ऐसा देश जिसकी 80 प्रतिशत आवादी हिंदू है उसी के सबसे प्री स्री राम द्वारा बनाया गया राम सेतु तोड़ने वाले को सरकार को लोगों ने किस किस तरह जाने दिया ये तो समझ नहीं आता सन 2020 में आर्केलोजिकल सर्वे अफ इंडिया द्वारा ये लोगों को नियुक्त किया जक गया जिसमें राम सेतु के आसपास अंदर वाटर प्रचीन चीजों की खोज किया जाएगा और इसके बनावट का निरिछण भी किया जाएगा जिसके अंतरगत पुने होगा अब तक की तो नासा द्वारा इस बात का दावा भी किया सुका है कि राम सेतु मानव निर्मित है इसकी कुल लंबाई 48 किलोमीटर है जो कि भारत के रामे स्वरम को स्री लंका के पनार से जोड़ता है क्या इस पर पाए गए पत्थर आसपास नहीं पाए जाते जबकि इन पानी पर डूबे पत्थर लगे सैवालों से यह पता लगाया जा सकता है कि यह कितनी साल पुरानी है यह इस्तिती यह पता नहीं लगाया जा सकता है कि यह कितनी साल पुराना है कुछ लोग अक्सर नहीं मानते हैं कि इस बात में कितनी सच्चाई है या नहीं जियोलोजिकल सर्वे आफ इंडिया द्वारा सेंपल द्वारा रेडियो कारवन द्वारा पता लगाया गया कि रामे स्वरम लाकों साल पुराना है जबकि राम सेतु के उपरी पत्थर अठारा हजार साल पुराना है और यह पानी से उपर आया था और गहराई में जाकर और कुछ जानकारी मिल सकता है इंडिधर्म में इसे बनाने की पूरी जानकारी दिया है किस तरह ने जब राम भगवान अपनी सेना के साथ यहां पहुँचे तब कोई रास्ता नहीं तस्री राम नाम लिखकर वानर सेना ने इस पूर का निर्माण किया जिससे सभी रावन की लंका तक पहुँचे राम सेतु का महतुसनातन धर में कितना है कमेंट करें और बताएं कि यह बात में कितनी सचाई है